इसके मुतल्लिक जी वो लिखता है कि पुश डाउन ऑटोमेटा एक ऐसी ऑटोमेटन है जो एक्स्ट्रा मेमोरी रखती है। ठीक है, push down automata, the push down automata PDA is a type of automaton that has extra memory. किस मकसद के लिए एक्स्ट्रा मेमोरी रखती है और इस एक्स्ट्रा मेमोरी को हम क्या कहते हैं? इस एक्स्ट्रा मेमोरी को हम बोलते हैं स्टैक। और इस एक्स्ट्रा मेमोरी में जो है हमारे पास डिफरेंट काइंड की इनपुट्स को रखा जाता है, डिफरेंट काइंड के डाटा को रखा जाता है जो बारी बारी इस मशीन से प्रोसेस किया जाएगा। ठीक है, तो वो लिखता है जी ये कहाँ पे यूज़ होती है ये PDA? The PDA push down automaton is a mathematical model that is used where the number of inputs are maximum as compared to FA and less than the Turing machine. और दूसरा इसमें ये है, वो कहता है जी द ट्रांजिशन, यानी कि जिसको मूवमेंट कहते हैं स्टेट्स की, the transition in a machine are based not only the input and current state but also on the stack. अब इसको अगर हम सिंपल अल्फाज में समझें तो क्या डिफरेंस है पीडीए और एफए के अंदर? कि एफए के अंदर हमारे पास एक तो जो स्टेट्स होती थी वो लिमिटेड होती थी, ठीक है। इसमें स्टेट्स भी थोड़ी सी ज़्यादा होंगी। दूसरी चीज़ एफए के अंदर ये होता था कि हमारे पास डिफाइंड नंबर ऑफ़ इनपुट्स होते थे और वो इनपुट्स जो हैं उसकी बेस पे मूवमेंट होती थी एक स्टेट से दूसरी स्टेट तक, इसको हम ट्रांजिशन बोलते थे। और पीडीए के अंदर क्या है कि हमारी तमाम इनपुट्स जो हैं वो स्टैक के अंदर रखी होती हैं और उस स्टैक में से कोई भी इनपुट जो है वो आ, आ सकती है और उस स्टैक में पड़ी हुई इनपुट पर डिपेंड कर रही होती है आपकी ट्रांजिशन पीडीए के केस में, यानी कि पुश डाउन AutomataCategories के केस में। दूसरा पीडीए हम यूज़ करते हैं जहाँ पे हमारे पास नंबर ऑफ़ स्टेट्स और नंबर ऑफ़ इनपुट्स एफए की निस्बत ज़्यादा हों। तो ये दो छोटे से डिफरेंसेस हैं। दूसरा वो कहता है कि ये जो इसकी मेमोरी होती है, जो इसका स्टैक होता है, ये सिक्वेंशली एक्सेस किया जाता है। दूसरा इसमें आपने ये देखना है कि it has limited memory, मतलब इसमें ये नहीं है कि जो आपका स्टैक है वो अनलिमिटेड है। स्टैक की भी मेमोरी जो होगी वो क्या होगी, लिमिटेड होगी, लिमिटेड मेमोरी होगी स्टैक की। और दूसरी चीज़ हमारे पास वो जो मेमोरी है वो एक्सेस कैसे की जा सकेगी, सिक्वेंशली, कि उसमें पड़ी हुई एक इनपुट आई, फिर दूसरी इनपुट आई और फिर तीसरी इनपुट आई, ठीक है। इसमें ये नहीं होगा कि मतलब कि एक इनपुट पहले नंबर पर पड़ी है तो उसको चलाने के बाद आप डायरेक्ट पांचवें इनपुट पर चले गए, तो बारी बारी इसमें से इनपुट्स आएंगी और उस हिसाब से ट्रांजिशन होती चली जाएगी और स्टेट्स जो हैं वो चेंज होती चली जाएंगी मशीन की। बस डिफरेंस इसमें थोड़ा सा ये है एफए में और पीडीए में कि पीडीए में मेमोरी लगा दी जाती है और मेमोरी में थोड़ी सी इनपुट्स ज़्यादा रख दी जाती हैं, जिस वजह से थोड़ा सा स्टेट्स भी इसमें हम ज़्यादा यूज़ कर सकते हैं और ट्रांजिशंस की तादाद भी एफए की निस्बत इसमें ज़्यादा हो जाती हैं। उसके बाद थर्ड नंबर पे हमारे पास जो कैटेगरी थी वो थी ट्यूरिंग मशीन। तो उसको जो है हम इसमें डिस्कस कर लेते हैं कि ट्यूरिंग मशीन हमारे पास क्या चीज़ है जी।
What is a Turing machine? अब ट्यूरिंग मशीन जो है ये पिछले दो जो मॉडल्स हमने इसमें डिस्कस किए हैं उन सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट मॉडल है हमारे पास, ठीक है जी। जो हमारे पास ट्यूरिंग मशीन है ये उन दोनों मॉडल्स से ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। किस हवाले से ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है तो वो अभी हम देखते हैं जी, इसमें क्या ऐसे हमारे पास करेक्टरिस्टिक्स हैं। तो कहते हैं the Turing machine T M is the strongest model, ठीक है, because it can manipulates symbols on a large strip of tape according to a table of rule. अब ट्यूरिंग मशीन में क्या हो रहा है कि हमने एक रूल्स का टेबल डिफाइन कर दिया है, एक चीज़, एक हमने रूल्स का टेबल डिफाइन कर दिया, दूसरा हमने सैम्बल्स को या इनपुट को स्टोर कर दिया ऑन टेप, जिसको मैग्नेटिक टेप कहते हैं। ये आ, पुराने एंशिएंट टाइम्स में जो स्टार्ट में कंप्यूटर्स थे उसमें आपको याद होगा कि जो स्टोरेज डिवाइस यूज़ की जाती थी वो मैग्नेटिक टेप होती थी। तो यहाँ से हमें समझ में आ गया कि जो मेमोरी की कैपेसिटी है ट्यूरिंग मशीन की वो भी पीडीए की निस्बत ज़्यादा है Because हमारे पास जो इनपुट्स हैं या जो सैम्पल्स हैं उनको किस पे स्टोर किया जा रहा है, मैग्नेटिक टेप पे स्टोर किया जा रहा है काफ़ी ज़्यादा तादाद में, और फिर उन पर प्रोसेसिंग कैसे करनी है या वो किस तरह से प्रोसेस किए जाएंगे, उसके लिए जो रूल्स हैं, ट्रांजिशन के रूल्स हैं, उनको एक टेबल में डिफ़ाइन कर दिया जाएगा। एक तो ये हो रहा है इस मॉडल के अंदर। दूसरी चीज़ वो कहता है कि हमारे पास ये जो टेप है इसको डिवाइड किया जाता है सेल्स में और ईच सेल के अंदर एक इनपुट को रखा जाता है। यानी कि ये जो हमारे पास टेप है ये डिवाइडेड है इनटू सेल्स, ठीक है जी, और इस सेल्स पे क्या होगा, on which input is given. दूसरी चीज़, अब ये टेप रीड कैसे होगी, वो कहते हैं in it consist of a tape head that read the input tape. यानी कि अगर उसके स्ट्रक्चर की बात कर रहा है उस मशीन की, चौथे नंबर पे ये पॉइंट आ रहा है कि मशीन जो है वो कैसे रीड करेगी। Machine reads the input with the help of tape head. आपको याद होगा जब हम ऑडियो प्लेयर्स यूज़ करते थे उसमें एक हेड लगा होता था जिसको हम क्लीन करते थे, तो उसके बाद जब हम उसमें कैसेट लगाते थे तो वो ज़रा वॉइस ज़्यादा बेहतर तरीके से हमें सुनाई देता था। या इस तरह से वी सी आर्स के अंदर जो था एक हेड लगा होता था जो उस वीडियो टेप को रीड करता था। तो बिल्कुल सेम उसी तरह से इस मशीन में भी जो है हमारे पास एक टेप हेड होता है जो हमारी इनपुट्स को रीड करता है और फिर टेबल जो हमने डिफ़ाइन किया होता है यानी कि इंस्ट्रक्शंस का या रूल्स का, उसके तहत तो ये इनपुट्स प्रोसेस हो रही होती हैं ज़्यादा से ज़्यादा तादाद में ट्यूरिंग मशीन के अंदर। दूसरा वो कहता है जी जब ये एक सैम्पल को रीड कर लेगा तो फिर दूसरा सैम्पल जो है वो रीड करेगा आपका टेप हेड, और इस तरह से बारी बारी सारी इनपुट्स प्रोसेस होती चली जाएंगी। उसके बाद इसमें जो नेक्स्ट एक चीज़ है वो ये बताता है कि ये, ये ट्यूरिंग मशीन जो है इन्वेंट हुई थी 1936 में, और इसके इन्वेंटर का नाम था एलन ट्यूरिंग, जिसको हम जो है वो जो है जानते हैं एक मैथमेटिकल अपना साइंटिस्ट के नाम से। जो हमारे पास ये एलन ट्यूरिंग था, ये एक कंप्यूटर साइंटिस्ट भी था और एक मैथमेटिकल मैथमेटिक्स से रिलेटेड साइंटिस्ट भी ये था, और इसने 1936 के अंदर जो है ये मशीन इंट्रोड्यूस करवाई थी, ये मॉडल इंट्रोड्यूस करवाया था, और इस मॉडल को कंसीडर करके डिफरेंट छोटी छोटी सी कंप्यूटराइज्ड मशीन्स भी बनाई गई थी।
जिसको जो है हम ट्यूरिंग मशीन का नाम देते हैं। उसके बाद जी वो कहता है जी इस मशीन के अंदर कोई स्टैक नहीं होता, बल्कि मेमोरी टेप लगाई जाती है, जिसके अंदर ये तमाम चीज़ें सेल्स के अंदर पड़ी होती हैं और टेप हेड उसको रीड करता है। तो I think आपको तीन टाइप्स जो है वो समझ में आई होंगी ट्यूरिंग मशीन की, कि ट्यूरिंग मशीन बेसिकली जो है स्ट्रॉन्गेस्ट मॉडल है। और स्ट्रॉन्गेस्ट मॉडल किस तरह से है कि इसके अंदर जो कैपेसिटी ऑफ द मेमोरी है वो पिछले दोनों मॉडल्स से ज़्यादा है। तो बेसिकली ये जो तीन कैटेगरीज हमने अभी पढ़ी हैं, जिसमें एफ़ ए था, पी डी ए था और ट्यूरिंग मशीन था, बेसिक इनमें जो डिफरेंस था वो यही मेमोरी का था कि कितने ज़्यादा से ज़्यादा इनपुट्स को ये मशीन्स जो हैं वो प्रोसेस कर पाएंगी, प्रोसेस कर सकेंगी और उनका तरीक़ाकार क्या होगा। तो उनके ज़ाहिर बात है मेथड का डिफरेंस था और मेमोरी की जो है कैपेसिटी है जो उसका डिफरेंस था इन तीनों कैटेगरीज़ के अंदर। तो अब इंशाअल्लाह ताला हम जो है नेक्स्ट लेक्चर के अंदर एप्लीकेशंस ऑफ ऑटोमेटा थ्योरी को डिस्कस करेंगे और फिर इस तरह से हम प्रॉपरली अपने आने वाले लेक्चर्स की तरफ जो है वो मूव करेंगे। I think आपको ये तीन कैटेगरीज जो है वो समझ में आई होंगी, तो इसको काइंडली रिवाइज़ कीजिए। और इसके बाद जो है हमने एप्लीकेशंस ऑफ जो है वो ऑटोमेटा थ्योरी डिस्कस करनी है और उसके साथ ही साथ फिर हम थोड़ा सा इसको डिस्कस करेंगे। इसमें एक और चीज़ आती है मैथमेटिकल प्रीलिमिनरीज एंड नोटेशंस, के रियाज़ियाती नोटेशंस हमने डिस्कस करनी है और कुछ प्रीलिमिनरीज जो यानी कि बेसिक कंसेप्ट्स हैं हमारे मैथमेटिकल के, उसको हमने डिस्कस करना है। और नेक्स्ट फिर इंशाअल्लाह ताला हम लैंग्वेजेस की तरफ जो है वो मूव करेंगे। ये चैप्टर फिर हमारा एंड हो जाएगा इसमें। तो इसको काइंडली रिवाइज़ कीजिए और फिर नेक्स्ट लेक्चर में इंशाअल्लाह ताला मैं आपको ये टॉपिक्स डिस्कस कराऊंगा। अल्लाह हाफिज़।